जिसका मुझे था इंतजार, वो घड़ी आ गई आज। पेपर को सॉल्व कराना है, सत्तर में सत्तर फिर से लाना है। प्यारे बच्चों, आप सभी कक्षा दस के विद्यार्थियों का हमारे YouTube channel Ram joo Yadav पर स्वागत है। आज हमें जिसका बड़ी बेरहमी से इंतजार था प्यारे बच्चों, यूपीएमएसपी की साइट पे सरकार ने मॉडल पेपर आपके सामने प्रदर्शित कर दिया है। इसी मॉडल पेपर के आधार पे आपका बोर्ड परीक्षा में सेम टू सेम बेटा इसी के आधार पे आपका पेपर आएगा। तो देखते हैं क्या चेंजेस आए हैं, क्या उन्होंने घटाया है, क्या कम किया है। तो बेटा पेपर की ओर बढ़ते हैं। तो आप ध्यान से इसमें देख रहे होंगे पेपर के सबसे पहले हम निर्देश पढ़ लेते हैं, फिर हम सारे पेपर को बड़े ही सरल तरीके से आपको सॉल्व कराते हैं। तो पेपर में समय दिया है, समय तीन घंटे पंद्रह मिनट ज्यों का त्यों है। पूर्णांक आपका सत्तर नंबर का ज्यों का त्यों है प्यारे बच्चों। उसके बाद प्रथम निर्देश, प्रारंभ के पंद्रह मिनट परीक्षार्थी को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए निर्धारित हैं, आपको दिए ही जाते थे। प्रश्न पत्र दो खंडों में है, आ और बा। याद रखना बेटा, जो आ खंड है उसमें आपके बहुविकल्पी आएंगे जो कि ओ एम आर पे होंगे, और बा आपको लिखना होगा। प्रश्न पत्र खंड का के आ में बहुविकल्पीय प्रश्न हैं, जिसमें सभी, जिसमें सही विकल्प का चयन करके ओ एम आर पर नीले या काले बॉल पेन से आपको बेटा इसका प्रयोग करना है। इस बात पे आप विशेष ध्यान दें, आपको ओ एम आर मिलेगी या तो आप नीले पेन से या फिर काले पेन से, और वो भी डॉट पेन चाहिए, जेल पेन नहीं चाहिए। इससे आपको ओ एम आर भरना है प्यारे बच्चों। एक ही गोला भरना, उसमें दो निशान लगाना, दो गोला भरना, बाहर निकालना, अंदर छोड़ना या किसी प्रकार का टिक करना गलत होता है। केवल एक गोले को रंग दीजिए अच्छे से। आगे पढ़ते हैं और क्या निर्देश हैं प्यारे बच्चों। तो और निर्देश आपके सामने दिखाई दे रहे होंगे। खंड आ में बहुविकल्पीय प्रश्न हेतु प्रत्येक प्रश्न के लिए एक अंक होगा। बेटा जो खंड आ है उसमें हर एक बहुविकल्पीय आपका एक नंबर का आएगा, और बाकी जो खंड बा है उसके सामने लिखे रहते हैं अंक। अगला क्वेश्चन आपको दिखाई दे रहा है, ओ एम सीट पर उत्तर अंकित करने के पश्चात उसे काटें नहीं। और बेटा हाँ, ये बहुत खास बात आई है इस बार कि ओ एम आर सीट पे इरेजर या वाइटनर का प्रयोग नहीं होगा। इस बात का विशेष याद रखना, अगर गलत एक बार हो गया तो हो गया, उस पर कोई सुधार नहीं होगा, ना तो आपका वाइटनर चलेगा ना ही आपका इरेजर चलेगा। अब प्यारे बच्चों हम देखते हैं सारे क्वेश्चन आंसर किस प्रकार आए हैं। तो देखिएगा आपके हम क्वेश्चन आंसर बता, देखो सभी बहुविकल्पीय एक एक अंक के हैं, टोटल बीस नंबर में आपके आए हैं। ये कितने अंकों में आए हैं बेटा? बीस नंबर में। देखो पांच गद्य की रचनाओं से आती शुरू में, फिर पांच पद्य की रचनाओं से, और फिर दस नंबर की आती है आपकी व्याकरण। तो इस प्रकार के बीस बहुविकल्पीय आएंगे। तो पहले बहुविकल्पीय की ओर बढ़ते हैं।
बाबू गुलाब राय किस युग के लेखक हैं? प्यारे बच्चों याद रखना, इसका सही आंसर होगा द्विवेदी युग। तो बाबू गुलाब राय किस युग के लेखक हैं? द्विवेदी युग के लेखक। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, आपको दिखाई दे रहा होगा अगला क्वेश्चन, चिंतामणि किस विधा की रचना है? पहले हम आपको ये बता दें बेटा कि चिंतामणि के लेखक हैं आचार्य रामचंद्र शुक्ल, और जो चिंतामणि है प्यारे बच्चों वो निबंध है। कौन सी विधा है? निबंध। नेक्स्ट क्वेश्चन, गबन किसकी रचना है? प्यारे बच्चों आपको अच्छे से पता होगा, गबन है मुंशी प्रेमचंद की रचना और ये उपन्यास है। गबन क्या है? उपन्यास। गबन और गोदान, सेवा सदन, इनकी बहुत इंपॉर्टेंट उपन्यास है बेटा मुंशी प्रेमचंद की। फिर है शुक्ल युग की समय समयावधि क्या है? तो आपको शुक्ल युग की समयावधि बताना है प्यारे बच्चों। शुक्ल युग की समयावधि है 1919 से 1938। बताइए शुक्ल युग की समयावधि क्या है? 1919 से 1938। नेक्स्ट क्वेश्चन की प्यारे बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन आपको दिखाई दे रहा होगा, नीड़ का निर्माण फिर, ये पूरा है नीड़ का निर्माण फिर फिर ये किस विधा की रचना है? तो जल्दी से बताइए प्यारे बच्चों, नीड़ का निर्माण फिर फिर ये अपनी आत्मकथा है। और आपकी जानकारी के लिए बता दें तो ये बेटा किसने लिखी थी? ये लिखी थी हरिवंश राय बच्चन ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रिय प्रवास किस युग की रचना है? तो सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि प्रिय प्रवास किसकी रचना है प्यारे बच्चों। तो याद रखना प्रिय प्रवास किसकी रचना है, जल्दी से बताओ। अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध। प्रिय प्रवास किसकी रचना है? अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध। अब उसने पूछा था किस युग की है, तो प्यारे बच्चों इसका सही आंसर होगा द्विवेदी युग। प्रिय प्रवास किस युग की रचना है? द्विवेदी युग की। नेक्स्ट, मधुशाला किसकी रचना है? तो प्यारे बच्चों याद रखना मधुशाला, मधुबाला ये सब किसकी हैं? हरिवंश राय बच्चन। अब आपको याद आ गया होगा यार, बच्चन मतलब अमिताभ बच्चन। जी हाँ, अमिताभ बच्चन के पिताजी ही हैं हरिवंश राय बच्चन, उन्हीं की रचना है मधुशाला और मधुबाला। इसमें है मंदिर मस्जिद बैर सिखाती प्यार सिखाती मधुशाला, एक कविता याद आ गई। अगला, भारत भारती किसकी रचना है? तो प्यारे बच्चों सिंपल सा क्वेश्चन उन्होंने दिया है, भारत भारती है मैथिली शरण गुप्त की रचना। और एक और आपको बता दें कि मैथिली शरण गुप्त हैं अपने राष्ट्रीय कवि। बताइए मैथिली शरण गुप्त क्या हैं? राष्ट्रीय कवि। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, आधुनिक काल कब से कब तक माना जाता है? तो प्यारे बच्चों आधुनिक काल 1843 से अब तक माना जाता है। इसका सही आंसर होगा 1843 से अब तक।
मतीराम किस युग की रचना है? मतीराम किस युग के कवि हैं? सॉरी, मतीराम किस युग के कवि हैं? प्यारे बच्चों, मतीराम रीति काल के कवि हैं और अगर वो रीति काल में भी पूछते ना तो वो रीतिबद्ध काव्यधारा के कवि हैं। तो ये आपके मैंने कहा था कि दस क्वेश्चन रचनाओं से हैं, पांच गद्य के, पांच पद्य के, और उसके बाद बेटा व्याकरण के क्वेश्चन आए हैं। पहला क्वेश्चन, हास रस का स्थायी भाव है। आपको पता ही होगा हास रस का स्थायी भाव है हास। क्या है? हास। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। सोहत ओढ़े पीत पट श्याम सलोने गात, ओ मनु नील मणि शैल पर आतप परयो प्रभात। प्यारे बच्चों, इसमें बताना है आपको कि कौन सा अलंकार है। तो जल्दी से आपको हम एक बात बता दें कि इसमें है प्यारे बच्चों अपना उत्प्रेक्षा अलंकार। कौन सा अलंकार है? उत्प्रेक्षा। सोहत उड़े पीठ पट, जैसे ही कृष्ण भग, सोहत माने सुशोभित होते हैं, सोहत मीन्स सुशोभित होते हैं, उड़े माने पहनते हैं, उड़े माने क्या होता है बेटा? पहनते हैं, उड़े मीन्स पहनते हैं, और पीठ पट मीन्स क्या होता है? पीले वस्त्र। पीठ पट मीन्स क्या होता है प्यारे बच्चों? पीले वस्त्र। पीठ पट मीन्स पीले वस्त्र। श्याम सलोने गात, कृष्ण भग सोहत उड़े सुशोभित, सोहत माने सुशोभित होते हैं, उड़े माने पहनते हैं, पीठ पत माने पीले वस्त्र। जैसे ही कृष्ण भगवान पीले वस्त्र पहन लेते हैं, मनो, मनो माने मानो, और जहां भी याद रखना ये मनो शब्द आ जाए ना बेटा, कौन सा शब्द आ जाए जल्दी बताओ, मनो, तो याद रखना मनो आ जाए, जनो आ जाए, मनहु आ जाए, वहां पे होता है उत्प्रेक्षा अलंकार। कौन सा अलंकार होता है प्यारे बच्चों? उत्प्रेक्षा अलंकार। क्या शब्द आ जाए? मनो, तो मनो माने मानो, नीलमणि माने नीलमणियों की पर्वत पर, शैल माने पर्वत, आतपर्यो प्रकाश नहीं है प्रभात है। तो जैसे ही कृष्ण भगवान ने पीले वस्त्र धारण करे तो ऐसा लगा जैसे मान लो नीलमणियों के पर्वत पे क्या हो गया हो बेटा, सवेरा हो गया हो। नेक्स्ट, तो इसमें अलंकार पूछा था, कौन सा अलंकार है? उत्प्रेक्षा अलंकार, ये हम आपको पहले बता चुके हैं प्यारे बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है रोला छंद में कुल कितने चरण होते हैं? जल्दी से बताइए बेटा, रोला छंद में कितने चरण होते हैं? रोला एक सममात्रिक छंद है और इसमें कितने चरण होते हैं? इसमें सॉरी चार चरण होते हैं, ये गलत है। इसमें कितने चरण होते हैं? चार। रोला एक सममात्रिक छंद है, इसमें चार चरण होते हैं, प्रत्येक चरण में चौबीस चौबीस मात्राएं होती हैं। तो इसका सही क्या होगा बेटा? चार। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आकर्षण शब्द में किस उपसर्ग का प्रयोग किया जाता है? बेटा आ प्लस कर्षण, बस, तो आ इसका राइट आंसर होगा, डी इसका राइट आंसर होगा आ। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं प्यारे बच्चों हम।
रचना के आधार पर वाक्य के कितने भेद होते हैं? अच्छे से याद कर लो इस बात को, ये आपके सिलेबस में न्यू ऐड हुआ है बेटा। क्या ये वाक्य न्यू ऐड हुआ है? वाक्य और पद परिचय, ये नए शब्द आए हैं, इनको आपको बहुत अच्छे से पढ़ना है। फिलहाल आपके लिए बता दें कि बेटा रचना के आधार पर होते हैं वाक्य के तीन भेद। कितने भेद होते हैं? तीन। नेक्स्ट, पीताम्बर में कौन सा समास है? पीला है जिसका अंबर और किसका अर्थात श्री कृष्ण भगवान, तो इसमें होगा बहुव्रीहि समास। पीला पीला है जिसका अंबर, इसमें कौन सा होगा बेटा? बहुव्रीहि समास। नेक्स्ट बढ़ते हैं, आंसू का तत्सम है। आंसू का तत्सम होता है प्यारे बच्चों अश्रु, और तत्सम किसे कहते हैं? वे शब्द जो संस्कृत के मूल शब्द हिंदी में प्रयोग किए जाते हैं उन्हें हम तत्सम कहते हैं, और उनका बिगड़ा रूप क्या कहलाता है? तद्भव कहलाता है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं प्यारे बच्चों, अगला क्वेश्चन देखो, हमने कहा था एक बात आए हैं और एक आए हैं बात। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, कृतवाच्य में किसकी प्रधानता होती है? तो प्यारे बच्चों इसका सही आंसर होगा कर्ता की प्रधानता, इज द राइट आंसर. तो कृतवाच्य में कर्ता की प्रधानता होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन वो आपसे पूछ रहा है, अगले क्वेश्चन की ओर प्यारे बच्चों बढ़ते हैं। ताभ्या में, ताभ्या जो शब्द है इसमें वचन बताना है और विभक्ति बतानी है। अरे भाई ताभ्या तो कुछ नहीं होता, सही होता है तेभ्या। क्या होता है बेटा सही? तेभ्या होता है। तो तेभ्या में अपन जल्दी पहचान जाएंगे, ताभ्या तो होता ही नहीं है शब्द, तो गलत छप गया, कोई बात नहीं। ताभ्या तेभ्या सही है, तो तेभ्या का जो सही आंसर होगा वो होगा बेटा चतुर्थी विभक्ति और बहुवचन। जल्दी बताइए तेभ्या का क्या होगा? चतुर्थी विभक्ति बहुवचन। नेक्स्ट बढ़ते हैं, निम्नलिखित में सर्वनाम है। देखो मनुष्य बेटा एक जातिवाचक संज्ञा है, बचपन एक भाववाचक संज्ञा है, इनमें से कोई नहीं तो है ही नहीं। तो सही आंसर इसका कौन सा होगा जल्दी से बताइए। सही आंसर होगा वह। इसका सही आंसर क्या होगा प्यारे बच्चों? वह। निम्न में सर्वनाम है, कौन है? वह इज द राइट आंसर. अब बढ़ते हैं प्यारे बच्चों हम खंड बा की ओर। कहाँ बढ़ते हैं प्यारे बच्चों? खंड बा की ओर। तो देख रहे हैं आप खंड बा में अच्छे से इसे देखो बेटा, खंड बा में आपके तीन प्रश्न आएंगे, वे भी दो दो अंक के आएंगे और छह अंक का आपका एक गद्यांश आएगा। तो दो गद्यांश आएंगे, उनमें से आपको एक करना है। तो हम इस गद्यांश को पढ़ते हैं और उसके प्रश्नों के उत्तर फिर आगे करते हैं। तो कितने गद्यांश आएंगे? दो, जो भी आ रहा है आपको वो करना है। तो वो कह रहे हैं यही कोई बात नहीं कि एक ही स्वभाव और रुचि के लोगों में मित्रता होती है। आहा, मित्रता आ गया, तो आप समझ गए होंगे बेटा ये किस पाठ से लिया गया है, मित्रता, और इसके लेखक कौन है? आचार्य रामचंद्र शुक्ल। तो वो कह रहा है कि ये जरूरी नहीं है, कौन कह रहे हैं? रामचंद्र शुक्ल कह रहे हैं कि ये बात जरूरी नहीं है कि जो एक ही स्वभाव के लोगों में मित्रता हो, एक ही उनकी रुचि हो। मतलब ऐसा जरूरी नहीं है कि डांसर के साथ डांसर की ही मित्रता होगी या किसान के साथ किसान की ही मित्रता होगी। बेटा ये बिल्कुल जरूरी नहीं है, मित्रता के लिए एक ही रुचि आवश्यक नहीं है। देखो राम धीर वीर गंभीर स्वभाव के थे, लक्ष्मण उग्र स्वभाव के थे, लेकिन पक्के दोस्त थे ना।
नेक्स्ट बढ़ते हैं व्याख्या की ओर। समाज में विभिन्नताएँ देखकर लोग एक दूसरे की ओर आकर्षित होते हैं। तो वो उसमें कह रहे हैं बेटा, समाज में लोग ये विभिन्नता देखते, जैसे कोई दुबला पतला होगा तो वो सोचेगा काश ताकतवर व्यक्ति मिल जाए, मजा आ जाए, बस बच जाएँगे, कहीं लड़ाई नहीं होगी। तो समाज में विभिन्नताएँ देखकर लोग एक दूसरे की ओर आकर्षित होते हैं। जो गुण हम में नहीं है ना, वो ये चाहते हैं कि उन्हें कोई ऐसा मित्र मिल जाए जिनमें वे गुण हैं। चिंताशील मनुष्य प्रफुल्लित चित्त का साथ ढूंढेगा। मतलब बेटा जो चिंताशील मनुष्य होगा ना, जिस बहुत सारी चिंताएँ करना, वो प्रसन्न व्यक्ति का साथ ढूंढेगा, काश ऐसा व्यक्ति मिल जाए हमारी सारी चिंताएँ दूर हो जाए। निर्बली बली का साथ ढूंढेगा, जिसमें ताकत नहीं होगी वो बलवान का साथ ढूंढेगा। धीर उत्साही का साथ ढूंढेगा। उच्च आकांक्षा वाला चंद्रगुप्त की युक्ति और उपाय के लिए चाणक्य का मुँह ताकेगा। प्यारे बच्चों, तो चंद्रगुप्त सोचेंगे कब चाणक्य हमें ऐसी बात बता दें कि जिससे हमारा भला हो। और नीति विशारद अकबर मन बहलाने वाले बीरबल की ओर देखेगा। तो आप समझ में आ रहे हैं ना, बीर अकबर चाहेंगे कब बीरबल आ जाए, बड़ी योजना बता दे, मजा आ जाए। तो ये जरूरी नहीं कि एक ही स्वभाव के मित्रों, खैर इससे हमें मतलब नहीं था। आप क्वेश्चन की ओर देखते हैं प्यारे बच्चों। पहला क्वेश्चन है, उपयुक्त गद्यांश का संदर्भ लिखिए। तो प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी में गद्य के मित्रता नामक पाठ से लिया गया है और इसके लेखक आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी हैं। ऐसा आप संदर्भ लिख देना, याद रखना, गद्य में होते लेखक और पद्य में होते रचयिता। नेक्स्ट, रेखांकित अंश की व्याख्या हमने आपको अभी हाल तो कराई है, लेकिन एक बार और बताएँ दे रहे कि आचार्य रामचंद्र जी शुक्ल, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी कहते हैं कि ये आवश्यक नहीं कि एक ही स्वभाव और एक ही पसंद, एक एक जैसी पसंद वाले लोगों के बीच दोस्ती होती है, बल्कि समाज में विभिन्नताएँ देखकर लोग एक दूसरे की ओर आकर्षित होते हैं। वो चाहेंगे कि जो गुण हम में नहीं है वो गुण उनमें हो और ये दोस्ती हो जाती है। तो आप ऐसी इसकी व्याख्या कर देना बेटा। अगला, लेखक के अनुसार समाज में विभिन्नता देखकर लोग एक दूसरे की ओर आकर्षित क्यों होते हैं? ध्यान से देखो प्यारे बच्चों, वो इसमें कह रहे हैं कि लेखक के अनुसार, तो बेटा वो क्या कह रहे हैं कि लेखक के अनुसार समाज में विभिन्नता देखकर लोग एक दूसरे की ओर आकर्षित क्यों होते हैं? तो लेखक के अनुसार विभिन्नता देखकर समाज में लोग एक दूसरे की ओर आकर्षित इसलिए होते हैं, इसी में से देखो वो ये चाहते हैं कि जो गुण हम में नहीं है उन्हें ऐसा मित्र मिल जाए जिसमें वो गुण हो, इसलिए लोग एक दूसरे की ओर विभिन्नताएँ देखकर क्या होते हैं प्यारे बच्चों, आकर्षित होते हैं। अगर या तो आप ये कर दो, ये नहीं आ रहा तो फिर ये वाला कर दो बेटा। हे भगवान, तब के लिए, विपत के लिए इतना आयोजन, परम पिता की इच्छा के विरुद्ध पिताजी, इतना साहस! तो ये कौन कह रही है बेटा? आप समझ गए होंगे, ये कह रही है ममता। कौन कह रही है? ममता। क्या कह रही है? देखो ममता, हे भगवान, तब के लिए, विपद के लिए इतना आयोजन, परम पिता की इच्छा के विरुद्ध इतना साहस। पिताजी, क्या भीख ना मिलेगी? क्या कोई हिंदू भूपृष्ठ पर बचा ना रह जाएगा जो ब्राह्मण को दो मुट्ठी अन्न दे सके? यह असंभव है। फेर दीजिए पिताजी, मैं कांप रही हूँ, इसकी चमक आंखों को अंधा बना रही है। तो ये सारी बातें की थी बेटा ममता ने। और आपको पता है ममता के पिता का क्या नाम है? चूड़ामणि। क्या नाम है? चूड़ामणि। तो बेटा ये चूड़ामणि से कहा था ममता ने। तो अब देखते हैं इसकी व्याख्या। ममता कहती है, हे भगवान पिताजी, तब के लिए उस समस्या आपातकाल के लिए आप भगवान की इच्छा के विरुद्ध इतना साहस कर रहे हैं, क्या उस समय हमें कोई भिक्षा नहीं देगा? क्या इस पूरी पृथ्वी पर ऐसा कोई ब्राह्मण नहीं होगा जो हमें दो मुट्ठी अन्न दे सके? पिताजी ये लौटा दीजिए, इसकी चमक मेरी आंखों को अंधा बना रही है, मैं कांप रही हूँ पिताजी, इसे फेर दीजिए। ये कौन कहती हैं बेटा? ममता कहती हैं। तो अब प्रश्न के उत्तरों की ओर बढ़ते हैं। उपयुक्त गद्यांश का संदर्भ लिखिए। तो प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी में गद्य के ममता नामक पाठ से लिया गया है और इसके लेखक को हैं जयशंकर प्रसाद जी हैं। नेक्स्ट बेटा अपन बढ़ते हैं। गद्यांश की रेखांकित अंश का भाव स्पष्ट कीजिए, यानी रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। देखो ये यहाँ से लेके और यहाँ तक रेखांकित अंश है, जहाँ नीचे अंडरलाइन है ऐसी, इसको रेखांकित अंश बोलते। तो अभी हाल व्याख्या बताते हैं बेटा, पहले तो मैंने करी दी, एक बार और सुन लो। ममता, जब बेटा ममता कहती हैं, आपको कौन कहती हैं? ममता। रेखांकित अंश में कह देना है कि ममता कहती हैं पिताजी आप भगवान की इच्छा के विरुद्ध इतना आयोजन क्यों कर रहे हैं? क्या उस समय हमें भिक्षा नहीं मिलेगी? क्या कोई ऐसा ऐसा कोई पृथ्वी पर ऐसा कोई ब्राह्मण नहीं बचेगा जो हमें दो मुट्ठी अन्न दे सके? ये आपको व्याख्या कर देनी है। ठीक है बेटा, ये थोड़ा सा मैंने आगे का पीछे का इसलिए लिया ताकि व्याख्या सही शब्दों में स्पष्ट हो सके। नेक्स्ट, ममता द्वारा किस कार्य को, क्या पूछ रहे हैं बेटा वो, ममता द्वारा किस कार्य को ईश्वर की इच्छा के विरुद्ध बताया गया है? तो याद रखना, ममता द्वारा किस कार्य को ईश्वर की इच्छा के विरुद्ध बताया? पिताजी का धन लेना। और किससे धन लेना? मुगलों से। मुगलों से पिताजी का धन लेना। कौन से पिताजी? चूड़ामणि। चूड़ामणि द्वारा, पिताजी चूड़ामणि द्वारा मुगलों से धन लेना ममता ने ईश्वर की इच्छा के विरुद्ध बताया है। तो आशा करते हैं इनमें से आपको जो भी आए बेटा वो कर देना। देखो तीनों दो दो अंकों में आने हैं। नेक्स्ट बढ़ते हैं बेटा प्यारे बच्चों, दो पद्यांश आएंगे, वो भी आपके देखो तीन नंबर, तीन क्वेश्चन आएंगे, दो दो नंबर के आएंगे। तो पद्यांश की ओर बढ़ते हैं। चरण कमल वंदो हरि राई, जाकी कृपा पंगु गिरि लंघे, अंधे को सब कुछ दर्शाई। तो हम एक एक अक्षर से बेटा इसकी आपके सामने व्याख्या करते हैं। चरण कमल, यहाँ फिक्स कर दिया प्यारे बच्चों कि जो भगवान के कमल रूपी चरण बना दिया, जो कृष्ण भगवान के चरण है ना, उन्हें क्या बना दिया? कमल। तो कमल रूपी चरण बंदऊ माने वंदना करते हैं हरि राई माने श्री कृष्ण की, अर्थात मैं श्री कृष्ण भगवान के कमल रूपी चरणों की वंदना करता हूँ। और ये कौन कर रहा है आप समझ गए होंगे, सूरदास जी कह रहे हैं ऐसा। जा की कृपा, जिनकी कृपा से, पंगु मीन्स लंगड़ा, गिरी माने पर्वत, और यहाँ लेहो नहीं है, यहाँ लंघे आएगा, गलत छप गया, लंघे माने लांग जाता है, जिनकी कृपा से लंगड़ा व्यक्ति पर्वत को लांग जाता है। तो क्या होगा, मैं कमल, मैं श्री कृष्ण भगवान के कमल रूपी चरणों की वंदना करता हूँ, जिनकी कृपा से लंगड़ा व्यक्ति पर्वत को लांग जाता है। और आगे, अंधे को सब कुछ दर्शाए, अंधे व्यक्ति को सब कुछ दिखाई देने लगता है। बहरो सुने, बहरा सुनने लगता है। गूंग यानी गूँगा व्यक्ति पुनि, पुनि माने फिर, बोले माने बोलने लगता है, गूँगा फिर से बोलने लगता है। रंक चले सिर छत धराए, और रंक माने बेटा भिक्षुक, चले माने चलने लगता है, सिर छत धराए, राजाओं की सिर पर छत धारण करके, भिक्षुक व्यक्ति भी राजाओं की तरह अपने सर पर छत धारण करके चलने लगता है। किनकी? भगवान श्री कृष्ण की कृपा से। सूरदास करुणामय स्वामी, सूरदास करुणामय स्वामी, सूरदास जी ऐसे करुणामय स्वामी की बार बार बंदोते ही पाए, बार बार वंदना करते हैं। कौन करते हैं बेटा? सूरदास जी ऐसे करुणामय स्वामी की बार बार वंदना करते हैं। तो देखिए प्यारे बच्चों, इसमें तीन प्रश्न आए हैं। प्रस्तुत पद्यांश का संदर्भ लिखिए। तो सिंपल सा, प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी में पद्य के पद नामक पाठ से लिया गया है। और इसमें क्या होते हैं? रचयिता। यस, तो आपको लिखना है प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी में पद के पद नामक पाठ से लिया गया है और इसके रचयिता सूरदास जी हैं। नेक्स्ट, रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। तो प्यारे बच्चों, अभी देखो ये दो उन पे है रेखांकित अंश। बहरो सुने गुंग पुनि बोले, रंक चले सिर छत धराए। जिनकी कृ-, जिन भगवान श्री कृष्ण की कृपा से बहरा सुनने लगता है, गूँगा फिर से बोलने लगता है और भिक्षुक व्यक्ति भी राजाओं की तरह अपने सर पर छत धारण करके चलने लगता है। तो ये कर, ये आपकी रेखांकित अंश की व्याख्या। नेक्स्ट क्वेश्चन, उपयुक्त पंक्ति में कौन सा अलंकार है? तो आपको पता है उपयुक्त पंक्तियों में मैं पहले ही बता चुका प्यारे बच्चों। देखो यहाँ शुरुआत में आप ध्यान से देखो, चरण कमल जहाँ लिखा ना चरण कमल, ये चरण कमल यहाँ फिक्स कर दिया जो चरण है वो कमल बना दिया। तो जहाँ फिक्स कर दिया जाए उपमेय में उपमान का भेद रहे आरोप हो, वहाँ पर रूपक अलंकार होता है। तो इस पद्यांश में कौन सा अलंकार हो गया प्यारे बच्चों? रूपक अलंकार। अब आगे बढ़ते हैं। तो देखो अथवा में आया, या तो आप ये कर दो, तो अगर ये नहीं आ रहा है प्यारे बच्चों तो फिर आप ये वाला कर दो। देखो ये वाला, सुनी सुंदर वैन सुधारन साने, सयानी है जानकी जानी भली। और तिरछे कर नैन तिन्हें समझाए कछु मुस्काए चली। तुलसी ते ही अवसर से सोही सबे, अब लोकति लोचन लाहुअली। अनुराग तड़ाग में भान उदय, बिकसी मनु मंजुल कंज कली। कुछ कुछ इसकी मिस्टेक हो गई है बेटा, छपने में गलत छप गया, लेकिन हमने आपको सही बताया है। सुनी सुंदर, ध्यान से देखना, वो कह रहे हैं सुनी सुंदर वैन। सुनी माने सुने और सुंदर वैन माने सुंदर वचन। और कैसे सुंदर वचन? सुधारसाने, सुधारसाने मतलब अमृत रस से भरे हुए। तो अमृत रूपी वचनों को सुनकर, सयानी माने सयानी है यानी चतुर हैं, जानकी जानी भली, जानकी मतलब माता सीता समझ गई बेटा, सखियों के वो जो स्त्रियां थी ना उनके अमृत भरे वचनों को सुनकर चतुर जानकी जी सब बात को समझ गईं। और क्या हुआ? तिरछे कर नैन तिन्हें समझाए कछु मुस्काए चली। अपने नैन को तिरछे करके समझा दिया और मुस्कुरा कर चलने लगी। मतलब उन्होंने ये पूछा था कि ये जो गोरे रंग के खड़े हैं आपके कौन हैं जो धनुष बाण लिए हुए हैं? तो सीता जी उनकी चतुर अमृत भरी वाणी को सुनकर समझ गई। उनने तिरछे नैन करके इशारा बता दिया कि ये तिरछे नैन का मतलब ये हमारे पतिदेव हैं। ये कौन है हमारे पतिदेव। तुलसी ते ही अब सरसों सबे। और उस समय बेटा वो इस प्रकार सुशोभित होने लगी। अवलोकत, अवलोकत माने देखने लगी, लोचन माने नेत्र, लाहू अली, लाहू माने लाभ और अली माने सखियां। तो उन्हें देखकर सखी को इस प्रकार उनकी आंखों को लाभ हुआ। कैसा लाभ हुआ, कैसी प्रसन्न हुई? अनुराग तड़ाग, अनुराग माने प्रेम और तड़ाग माने तालाब, यानी प्रेम रूपी तालाब में भानु माने सूर्य, उदय माने उदय हो गया हो, और बिकसी माने खिल गई हो, मनु माने मानो, और मंजुल कंज कली, ए मंजुल कंज कली यानी नेत्र रूपी कमल की कलियां। तो बेटा उन्हें ऐसा लगा, ऐसा आनंद प्रतीत हुआ। नीचे रेखांकित अंश की एक बार व्याख्या देखना। प्रेम रूपी सरोवर में का बेटा, प्रेम रूपी सरोवर में राम रूपी सूर्य का उदय हो गया हो और नेत्र रूपी कमल की कलियां खिल गई हों। उन्हें इस समय इतना आनंद प्रतीत हुआ। तो प्रश्नों की ओर बढ़ते हैं। उपयुक्त पद्यांश का संदर्भ क्या है? प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी में पद्य के धनुष भंग वो बेटा सॉरी, ये धनुष भंग से नहीं लिया गया, ये तो वन पथ पर से लिया गया है। धनुष भंग तो पहला वाला था। तो ये जो सवैया है काहे से लिए गए बेटा? वन पथ पर। तो आपको कहना है प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी में वन पथ पर नामक पाठ से उद्धृत हैं और इनकी रचयिता हैं गोस्वामी तुलसीदास। रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। देखो आपको ये रेखांकित अंश दिखाई दे रहा होगा, जिसके नीचे अंडरलाइन है बेटा, यही तो रेखांकित अंश है। तो आपको कहना है कि ए, आपको क्या कहना है, अनुराग तड़ाग में भान उदय। सखियां सीता जी को, जब सीता जी ने तिरछे नयन कर दिए तो उन्हें देखकर सखियों को इतनी प्रसन्नता हुई, उन्हें ऐसा लगा जैसे प्रेम रूपी सरोवर में राम रूपी सूर्य का उदय हो गया हो और नेत्र रूपी कमल की कलियां खिल गई हों। ये आपकी व्याख्या हो गई। नेक्स्ट, अनुराग तड़ाग और मनु मंजुल कंज कली में वो पूछ रहे हैं इनमें कौन सा अलंकार है। तो प्यारे बच्चों जल्दी से हम आपको बता दें कि अनुराग तड़ाग यहाँ फिक्स कर दिया कि प्रेम रूपी सागर, तो आपको पता ही चल गया कि यहाँ पे रूपक अलंकार है। और फिर आ गया देखो मनु, मनु का मतलब मनु मानो ऐसा लगा, तो यहाँ पे कौन सा अलंकार है? उत्प्रेक्षा अलंकार। तो ये पद्यांश आशा करते हैं आपको समझ में आ गया होगा। तो दो में से कोई एक कर देना। उसके बाद प्यारे बच्चों आएंगे आपके, क्या आएंगे ना, उसके बाद आएंगे नेक्स्ट बढ़ते हैं बेटा, गद्यांश में से किसी एक का संदर्भ सहित अनुवाद कीजिए। दो संस्कृत के बेटा गद्यांश आएंगे और उसके बाद दो श्लोक आएंगे। तो ये देखो दो प्लस तीन यानी दो नंबर में आना है संदर्भ और तीन नंबर में करनी है आपको इनका अनुवाद। तो पहली हेडिंग डालना संदर्भ, दूसरा हेडिंग डाल लेना अनुवाद। तो पहला संदर्भ लिखते हैं, ऐसा नगरी भारतीय संस्कृति संस्कृत भाषायाः केंद्रम स्थलम अस्ति। अब आप समझ गए होंगे किस पाठ से लिया गया है, ये लिया गया है वाराणसी से। तो आपको लिखना है प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी में संस्कृत खंड के वाराणसी नामक पाठ से उद्धृत है और दो नंबर पक्के। अब बढ़ते हैं बेटा इसकी व्याख्या की ओर। तो ध्यान से इसकी व्याख्या की ओर देखते हैं प्यारे बच्चों। ऐसा नगरी, यह नगरी भारतीय संस्कृति है, यानी भारतीय संस्कृति, संस्कृत यानी संस्कृत, भाषाया चा माने और, और भाषा का केंद्र स्थलम यानी केंद्र स्थलम और अस्ति माने है। यह नगरी भारतीय संस्कृति और संस्कृत भाषा का केंद्र स्थल है। नेक्स्ट बढ़ते हैं, इत एव यानी यहीं से, संस्कृत यानी संस्कृत, वानमस यानी साहित्य, संस्कृत और संस्कृति, आलोका माने प्रकाश और सर्वत्र माने सभी, प्रसृता माने फैलता है। यहीं से संस्कृत साहित्य और संस्कृत का प्रकाश सभी जगह फैलता है। संस्कृति का प्रकाश, सॉरी संस्कृत, संस्कृति लिखा यानी संस्कृति, यानी यहीं से ही संस्कृत साहित्य और संस्कृति का प्रकाश सब जगह फैलता है।
मुगल युवराज दारा शिकोह, मुगल युवराज दारा शिकोह ने अत्रागत यहाँ आकर भारतीय दर्शन शास्त्राणाम, भारतीय दर्शन शास्त्रों का अध्ययनम अकरोत, अध्ययन माने अध्ययन और अकरोत माने किया। यही क्या आएँगे? मुगल युवराज दारा शिकोह ने यहाँ आकर भारतीय दर्शन शास्त्रों का अध्ययन किया। सत्यसाम, सत्यसाम माने उनसे, ज्ञानी ज्ञान से, यानी उसके ज्ञान से, किसके? संस्कृत के ज्ञान से प्रभावित तथा प्रभावित अभवत माने हुआ और उसके ज्ञान से इतना प्रभावित हुआ यत्तेन उपनिषदाम, उसने उपनिषदों का अनुवाद अनुवाद पारसी भाषायाम करिता, पारसी भाषा में कराया और वह उनके ज्ञान से इतना प्रभावित हुआ, अभवत माने हुआ कि उन कि उसने उपनिषदों का अनुवाद पारसी भाषा में कराया। तो या तो बेटा आप ये कर दो, अगर ये नहीं आ रहा तो नेक्स्ट की ओर बढ़ते हैं, या तो फिर आप ये कर दो। मानव जीवन से संस्करणम संस्कृति, मानव जीवन को सजाना संवारना ही संस्कृति है। संस्करण माने सजाना संवारना, तो मानव जीवन को सजाना संवारना ही क्या है? संस्कृति। अच्छा, इसके पाठ का नाम, पाठ का नाम है भारतीय संस्कृति। तो गद्यांश कैसे लिखेंगे? प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी में संस्कृत खंड के भारतीय संस्कृति नामक पाठ से उद्धृत है। अस्माकम माने हमारे, पूर्वजा माने पूर्वजों ने, मानव जीवन माने मानव जीवन, संस्कृतम माने सजाने संवारने के लिए, महानतम माने महान, प्रयत्न माने प्रयत्न, अकुर्वन माने किए। तो आप क्या लिखेंगे प्यारे बच्चों कि मानव जीवन को सजाना संवारना ही संस्कृति है। हमारे पूर्वजों ने मानव जीवन को सजाने संवारने के लिए, जो भी हमारे पूर्वजों ने मानव जीवन को सजाने संवारने के लिए महान प्रयत्न किए, तो अस्माकम, वही अस्माकम माने हमारे जीवन माने जीवन में संस्करणाएं, संस्करणाएं यानी सजाने संवारने के लिए, यान माने जो, आचरण माने आचरणों को, विचारान माने विचारों को, चा माने और, अदृश्यन माने दिखाई दिए, तत् माने वह, सर्वम माने सभी, अस्माकम माने हमारी संस्कृति माने संस्कृति है। तो आप कंप्लीट अर्थ कैसे लिखेंगे? हमारी, हमारे जीवन को सजाने संवारने के लिए, तो माने उन्होंने यानी महापुरुषों ने बेटा, तो महापुरुषों ने हमारे जीवन को सजाने संवारने के लिए जिन आचारों और विचारों को दिखाया है वही हमारी संस्कृति है। वह सब हमारी क्या है बेटा? संस्कृति है। नेक्स्ट बढ़ते हैं प्यारे बच्चों, उसके बाद आएँगे आपके दो श्लोक, देख लो। प्रस्तुत पद्यांश में से किसी एक का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद करना है, तो दो में से आपको किसी एक का श्लोक करना है। देखो पहला दो श्लोक आए हैं, इनमें से आपको एक करना है और वो भी संदर्भ सहित करना है प्यारे बच्चों। तो देखिए गए, हम पहले श्लोक की ओर बढ़ते हैं प्यारे बच्चों। मानम हित्वा प्रियो भवति, क्रोधम हित्वा ना शोचति, कामम हित्वार्थवान भवति, लोभम हित्वा सुखी भवेत्। या तो ये कर दो, मानम हित्वा, मानम माने अभिमान, हित्वा माने त्याग कर, प्रियो माने प्रिय, भवती माने हो जाता है, अभिमान त्याग कर मनुष्य प्रिय हो जाता है। क्रोधम हित्वा ना सोचती, और क्रोध छोड़कर मनुष्य फिर शोक नहीं करता।
कामम हित्वार्थवान भवति, कामना त्याग कर मनुष्य धनवान हो जाता है। और लोभम हित्वा सुखी भवेत, लोभ त्याग कर मनुष्य सुखी हो जाता है। तो क्या कहेंगे आप? अभिमान त्याग कर मनुष्य प्रिय हो जाता है, क्रोध त्याग कर मनुष्य शोक नहीं करता, कामना त्याग कर मनुष्य धनवान हो जाता है, लोभ छोड़कर मनुष्य सुखी हो जाता है। और बेटा इसका संदर्भ कैसे लिखोगे? प्रस्तुत श्लोक हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी में संस्कृत खंड के जीवन सूत्राणी, कौन? जीवन सूत्राणी नामक पाठ से उद्धृत है। अगर ये आ रहा है तो ये कर दो, अगर ये नहीं आ रहा तो नेक्स्ट की ओर बढ़ते हैं प्यारे बच्चों। सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुःख भाग भवेत्। सर्वे माने सभी, भवन्तु माने हो, सुखिनः माने सुखी, सभी सुखी हों। सर्वे सन्तु निरामया, सभी निरोगी हो, निरामया मतलब निरोगी हो। सर्वे माने सभी, भद्राणी माने कल्याण, पश्यन्तु माने देखें, सभी कल्याण को देखें। और माँ माने मत, कश्चित माने कोई भी दुख भाग यानी दुख का भागी भवेत यानी होवे, कोई भी दुख का भागी ना हो। तो बेटा ये किससे लिया गया है? भारतीय संस्कृति से लिया गया है। तो आपका कैसे लिखेंगे, पहले संदर्भ लिखिएगा। प्रस्तुत श्लोक हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी में संस्कृत खंड के भारतीय संस्कृति नामक पाठ से उद्धृत है। अब इसका अनुवाद करना है तो सभी सुखी हों, सभी निरोगी हों, सभी कल्याण को देखें और कोई भी दुख का भागी ना हो। उसके बाद प्यारे बच्चों हम आगे बढ़ते हैं। तो आप देख रहे होंगे इसमें अपने प्रश्न नंबर पाँच आया है, अपने पठित खंड काव्य, अपने पठित खंड काव्य के आधार पर प्रश्नों में से एक का उत्तर दीजिए। प्यारे बच्चों तीन नंबर का आया है ये, इसमें केवल एक ही प्रश्न करना है। ये जिले बार बटा रहता है, क्योंकि हम ललितपुर जिले की हैं तो बेटा अपने ललितपुर जिले में है मुक्ति यज्ञ, बाकी जो जिस जिला का हो उस हिसाब से कर देना। तो मुक्ति यज्ञ में पंडित जवाहरलाल नेहरू का चरित्र चित्रण किया जाता है, सॉरी अपने यहाँ ललितपुर में ज्योति जवाहर है, मुक्ति यज्ञ धोखे से कह दिया। कौन सा है प्यारे बच्चों? ज्योति जवाहर। तो आपको ज्योति जवाहर में पंडित जवाहरलाल नेहरू का चरित्र चित्रण करना है। वो मुक्ति यज्ञ हमने ऐसे कह दिया था कि वो ट्वेल्थ में है प्यारे बच्चों, वो भी ललितपुर जिला में, इसलिए बोल दिया था। उसमें महात्मा गांधी का चरित्र चित्रण किया जाता है। खैर दस में तो ज्योति जवाहर करना है। तो ज्योति जवाहर के आपके दो क्वेश्चन आए हैं। पहला, ज्योति जवाहर खंड का आपकी कथा वस्तु संक्षेप में लिखिए, अथवा ज्योति जवाहर खंड का के आधार पर जवाहरलाल नेहरू का चित्रण कीजिए। तो या तो ज्योति जवाहर खंड का आपकी कथा वस्तु लिख दीजिए या फिर नायक का चरित्र चित्रण कर दीजिए। और हमारे ख्याल से तो आप नायक का चरित्र चित्रण ही कर दीजिए, वो आपको बहुत अच्छा रहेगा। तो इसमें से जो भी आपका हो प्यारे बच्चों वो आप कर लेना। और दो में से केवल एक प्रश्न किए जाते हैं। फिर उसके बाद अगला क्वेश्चन, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
दिए गए लेखकों में से किसी एक का जीवन परिचय लिखना है, एक रचना। अरे मजा हो गए प्यारे बच्चों, तीन प्लस थ्री प्लस टू यानी पाँच नंबर में आया है। तो आप इसमें से जयशंकर प्रसाद का या रामचंद्र शुक्ल का, जिसका भी चाहे उसका एक जीवन परिचय लिख दिए और रचना केवल एक लिखना है, पाँच नंबर आपको मिल जाएंगे। और एक खास बात, इनमें जो भी आप जीवन परिचय लिखें, पहले एक बेटा सारणी बना दें, प्रमुख नाम, पिता माता और उसके बाद जन्म मृत्यु ये सन वगैरह लिख दें। फिर उसके बाद आप जो लिखें तो उसमें सब इनको काले पेन से दर्शा दें, खास खास चीज़ें, माता का नाम, पिता का नाम, जन्म मृत्यु, यही आपको गद्य में करना है, यही पद्य में। देखो पद्य से भी आए हैं बेटा, पद्य में से किसी एक का जीवन परिचय और एक रचना लिखनी है, पद्य में भी आपके पाँच नंबर में आए हैं तो गोस्वामी तुलसीदास जी का कर दीजिए। और अगर हो सके तो गोस्वामी तुलसीदास जी के शुरू के और अंत के दो दोहा बताए थे वो भी लिख सकते हैं आप, लेकिन वो सारणी जरूर बनाना प्यारे बच्चों हैं। फिर आगे बढ़ते हैं, फिर कह रहा है अपनी पाठ्य पुस्तक में से कंठस्थ कोई एक श्लोक लिखिए जो इस प्रश्न पत्र में ना आया हो। इस बात पे विशेष गौर देना, वो कह रहा है जो इस प्रश्न पत्र में ना आया हो। अब जल्दी से हम आपको बता दें कि अभी आपने ये जो दो श्लोक बेटा लिखे ना, देखो इनका दो का अनुवाद किया, ये दो नहीं लिखना है, इन दो के अलावा, क्योंकि दो तो प्रश्न पत्र में आए हैं, इन दो के अलावा आपको जो भी याद हो वो लिखना है। तो वो कह रहे हैं जो इस प्रश्न पत्र में ना आया हो उनको आप लिख दीजिए। तो आगे बढ़ते हैं प्यारे बच्चों, तो आपको एक श्लोक लिखना है जो इस प्रश्न पत्र में ना आया हो, दो नंबर उसके निर्धारित किए जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किन्हीं दो प्रश्नों का उत्तर दीजिए। प्यारे बच्चों चार संस्कृत के प्रश्न आए हैं, इनमें से किन्हीं दो के आपको प्रश्नों के उत्तर देना है। भारतीय संस्कृति मूलम किम अस्ति, भारतीय संस्कृति का मूल क्या है? तो आपको लिखना है कि भारतीय संस्कृति का मूल ये है बेटा कि इस सृष्टि की रचना एक ही ईश्वर ने की है, लेकिन ये तो आपको संस्कृत में लिखना है, तो आप कैसे लिखेंगे? विश्वस्य स्रष्टा ईश्वरः एक एव अस्ति इति भारतीय संस्कृति मूलम अस्ति। क्या करेंगे बेटा? विश्व स्रष्टा ईश्वरा एक एव इति भारतीय संस्कृति मूलम अस्ति, यानी विश्व की सृष्टि की रचना एक ही ईश्वर ने की है, यही भारतीय संस्कृति का मूल है। करना तो दो है, लेकिन हम आपको चार ही बताए दे रहे बेटा, चारों के आंसर आपको फटाक से बताए दे रहे। पुरु राजा कहा आसीत, पुरुराज कौन थे? क्या आया है बेटा? पुरु राजा कहा आसीत, यानी पुरुराज कौन थे? तो पुरुराजा भारतस्य एकः वीरः नृपः आसीत्, पुरुराज भारत के एक वीर थे। नेक्स्ट, चंद्रशेखरा कहा आसीत्, चंद्रशेखर कौन थे? तो चंद्रशेखर एक बेटा देशभक्त क्रांतिकारी थे, तो आप संस्कृत में कैसे लिखेंगे? चंद्रशेखरा एकः प्रसिद्धा क्रांतिकारी देशभक्ता आसीत्। नेक्स्ट, वीरः केन पूज्यते, बड़ा सिंपल सा, वीरः वीरेण पूज्यते।
तो आपको इनमें से किन्हीं दो के करने थे, हमने आपको सभी बता दिए। नौवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसी एक विषय पर निबंध लिखो। प्यारे बच्चों, आपको इनमें से किसी एक पर निबंध लिखना है। देखो, जनसंख्या लाभ हानि पर लिख दो या फिर पर्यावरण की संरक्षा पर लिख दो, आप जो भी आपको सूटेबल लगे। देखो, विज्ञान के चमत्कार, पर्यावरण प्रदूषण, बेरोजगारी की समस्या, बन रहेंगे हम रहेंगे, जनसंख्या वृद्धि, मेरा प्रिय कवि या पुस्तक, ये काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट निबंध हैं, बार बार यही पूछे जाते बेटा, याद रखना है। तो इनमें से निबंध आप जो भी लिखो, पहली हेडिंग डालना रूपरेखा, फिर उसमें प्रस्तावना, फिर और हेडिंग है, फिर लास्ट में उपसंहार। इस बात का विशेष ध्यान रखना प्यारे बच्चों। और सबसे विशेष बात जिसके लिए पूरा मॉडल पेपर हमने आपको समझाया है, वो केवल इसी बात के लिए समझाया है कि आपके पेपर में ये क्वेश्चन अब नए आने लगे हैं। कौन सा? अपनी विशेष रुचियों का उल्लेख करते हुए अपने मित्र को पत्र लिखिए बेटा, चार अंकों में आना है ये। उत्तर मध्य रेलवे को या तो ये कर लो या फिर ये कर लो। उत्तर मध्य रेलवे का एक शिकायती पत्र लिखिए जो टिकट निरीक्षक द्वारा व्यवहार, अभद्र व्यवहार किया गया, यानी जब टिकट लेने आप गए तो उसके द्वारा आपका, आपके साथ अभद्र व्यवहार किया गया है, तो या तो आप उसको पत्र लिखिए टिकट निरीक्षक को, ठीक है, सॉरी उत्तर मध्य रेलवे को पत्र लिखना है, शिकायती पत्र लिखना है, या फिर अपने मित्र को एक पत्र लिख दीजिए जिसमें आपकी विशेष रुचियां हों। तो ये पत्र वाला टॉपिक बढ़ के आया है, इसे बहुत अच्छे से प्यारे बच्चों करना। अगर आपको ये पूरा पेपर समझ में आ गया होगा। देखो चार नंबर में तो आ, आया है क्या बेटा आपका पत्र, और निबंध आया है कितने अंकों में, सात में। तो प्यारे बच्चों ये दोनों हल करके आना। आशा करते हैं आपको पूरा सेट पेपर समझ में आ गया होगा। इसी आधार पे आपके बेटा 2024 में हिंदी का पेपर होगा। सभी पाठों की हमने बहुत ही सरल भाषा में व्याख्या डाल दी है, तो हमारी प्ले लिस्ट में जाकर आप सारे पाठ बारी बारी से बेटा पढ़ लें और अच्छे से तैयारी कर लें। हम हमेशा सत्तर में सत्तर की तैयारी कराते हैं प्यारे बच्चों। आशा करते हैं इस बार भी आपके सत्तर में सत्तर आएंगे, आपको समझ में आ गया होगा। और जिन बच्चों को भी ये पसंद आया वो लाइक करें, शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा ग्रुपों में से शेयर।